नमस्कार मेरे घनिष्ठ मित्रों, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ और प्रसन्न होंगे तथा लगातार सीख रहे होंगे। मैं Prem, assistant professor PSM PG college geography department Kannauj, आपका स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल LearnGeography में। दोस्तों, इससे पहले वाले कोरल ब्लीचिंग की बात की थी, जिसमें हमने देखा था कि कोरल ब्लीचिंग क्या होती है, कोरल ब्लीचिंग को प्रभावित करने वाले कारक कौन-कौन से होते हैं तथा उससे प्रभाव क्या पड़ता है, इसका हमने परिणाम के रूप में देखा था। साथ ही साथ ही हमने देखा था कि कोरल ब्लीचिंग को कम करने के लिए क्या-क्या किया जा सकता है और अभी तक विश्व स्तर पर तथा भारत में क्या-क्या किया गया है। तो हमने पिछले वीडियो में इसकी बात की थी। दोस्तों, आज हम बात करते हैं आपसे इस वीडियो में जैवमण्डल यानी BIOSPHERE की। इस वीडियो से संबंधित जो Pdf है हिंदी और इंग्लिश में मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां से आप डाउनलोड करके आसाम से पढ़ सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों आज का वीडियो, जिसका नाम है जैवमण्डल यानी BIOSPHERE। जैवमण्डल का सबसे पहले हम अर्थ देख लेते हैं कि इसका अर्थ क्या होता है। जैवमण्डल से तात्पर्य है पृथ्वी के उस भाग से है जहां सभी प्रकार का जीवन पाया जाता है, यानी कि जहां पर जीवन उपलब्ध है वो आपका क्या है, वो आपका BIOSPHERE है कहीं ना कहीं। क्योंकि अगर आप देखेंगे तो जैवमण्डल दो शब्दों से मिलकर बना है, जैव प्लस मंडल। जैव का अर्थ है जीवन और मंडल का अर्थ है क्षेत्र, यानी कि जिस क्षेत्र में जीवन पाया जा रहा है उसे हम जैवमण्डल कहते हैं। आगे देखते हैं हम पृथ्वी के तीन परिमंडल, यानी कि जो जोन है आपके पृथ्वी के, स्थलमंडल, वायुमंडल, जैवमंडल, जहां पर आपस में मिलते हैं वहीं आपका जैवमंडल स्थित है। ठीक है, यानी कि स्थलमंडल, जैवमंडल और वायुमंडल, स्थलमंडल, जलमंडल, वायुमंडल जहां पर मिलते हैं वहीं पर आपका जीवन पाया जाता है और उसे ही हम जैवमंडल कहते हैं। ठीक है, आगे देखते हैं। BIOSPHERE शब्द दो शब्दों यानी कि बायो तथा स्फीयर से मिलकर बना है, जिसमें बायो का अर्थ है जीव या प्राणी और स्फीयर का तात्पर्य है मंडल, यानी कि जैवमंडल का शाब्दिक अर्थ हुआ या BIOSPHERE का शाब्दिक अर्थ हुआ जैवमंडल, यहाँ पर जहाँ पर प्राणी या जीव पाए जाते हैं। BIOSPHERE शब्द सर्वप्रथम प्रयोग रूसी वैज्ञानिक वर्नाडस्की ने किया था। ये शब्द आप याद रखेंगे कि BIOSPHERE शब्द का प्रयोग किसने किया, तो रूस के वैज्ञानिक थे वर्नाडस्की ने किया था। जबकि बायोलॉजी शब्द लैमार्क जो फ्रांस के थे और ट्रेवेरेनस ने जो जर्मनी के थे 1801 में किया था। तो ये आपको अलग-अलग याद रखना है कि BIOSPHERE शब्द किसने दिया, तो रूसी वैज्ञानिक वर्नाडस्की ने दिया, जबकि बायोलॉजी शब्द लैमार्क जो फ्रांस के थे और ट्रेवेरेनस जर्मनी के 1801 में दिया था।
आगे देखते हैं। अब इसे अलग अलग विद्वानों ने अपने अपने शब्दों में परिभाषित करने की कोशिश की है जैवमंडल को। इसमें से एक विद्वान है मॉन्क हाउस। उन्होंने क्या कहा है कि पृथ्वी के समस्त जीवधारी, प्राणी और पर्यावरण जिसमें इन जीवों की पारस्परिक क्रिया होती है, जैवमंडल कहलाता है। अथवा पृथ्वी का वह समस्त भाग जहाँ पर जीवन पाया जाता है, वह आपका जैवमंडल कहलाता है। जीव की सर्वप्रथम उत्पत्ति सागरों में एक कोशिकीय जीव के रूप में हुई थी, यानी कि जीवन की उत्पत्ति कहाँ हुई है? तो सागरों में, यानी कि जल में हुई है। और किस रूप में हुई थी? एक कोशिकीय जीव के रूप में हुई थी। अमीबा से मानी जाती है, यानी कि जो एक कोशिकीय जीव था पहला वो कौन सा था? अमीबा था। ठीक है। पृथ्वी सौरमंडल का अकेला ऐसा ग्रह है जहाँ पर जीवन पाया जाता है। ठीक है। सौरमंडल में आपको पता है कि सूर्य है, उसके साथ आठ ग्रह हैं, उपग्रह हैं, आपके उल्का पिंड या कई सारे आकाशीय पिंड मिलकर के सौरमंडल का निर्माण करते हैं। तो इस सौरमंडल में केवल किस ग्रह पर जीवन है? तो पृथ्वी पर ही जीवन पाया जाता है। इसीलिए पृथ्वी को जीवित ग्रह भी कहते हैं। ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। अगर आपसे कोई पूछे कि जीवित ग्रह किसे कहते हैं तो पृथ्वी के पृथ्वी को कहते हैं और इसे नीला ग्रह भी कहते हैं। आगे देखते हैं। जैवमंडल की परत पतली लेकिन अत्यधिक जटिल है, यानी कि जैवमंडल पतली परत के रूप में है। किसी भी प्रकार का जीवन केवल इसी परत में संभव है, अतः यह हमारे लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। जीवन के लिए सभी आवश्यक वस्तुएँ जैसे भूमि, हवा, जल, इन तीनों मंडलों के मिलन क्षेत्र में ही संभव है। यानी कि मनुष्य को जीवित रहने के लिए क्या चाहिए? भूमि चाहिए, हवा चाहिए, जल चाहिए, और वो मिलता कहाँ है ये तीनों चीज़ें? तो जैवमंडल में ही मिलती हैं। जैवमंडल वायुमंडल के ऊर्ध्वाधर रूप से लगभग 10 किलोमीटर तक विस्तृत है, यानी कि अगर आप पृथ्वी के धरातल से ऊपर की ओर जाएंगे तो 10 किलोमीटर तक जैवमंडल पाया जाता है, यानी कि 10 किलोमीटर तक ही आपका जीवन संभव है किसी भी जीव के लिए। अगर हम गहराई में जाएंगे तो 10.4 किलोमीटर की गहराई तक ये उपस्थित है, यानी कि पृथ्वी की सतह से नीचे जाएंगे अगर तो 10.4 किलोमीटर तक और ऊपर जाएंगे तो 10 किलोमीटर तक। पृथ्वी की सतह से लगभग 8.2 किलोमीटर की गहराई तक ये विद्यमान है। ठीक है, आ, इसके बाद हम आगे देखते हैं। इस चित्र के माध्यम से दोस्तों जैवमंडल को दिखाने की कोशिश की गई है। इसमें आप देख सकते हैं ये आपका वायुमंडल है, ये आपका स्थल मंडल है और ये जलमंडल है, और ये दोनों जहाँ पर मिल रहे हैं इसे हम BIOSPHERE यानी कि जैवमंडल कहते हैं। ठीक है, या आप ऐसे भी समझ सकते हैं जैवमंडल को, ये वायुमंडल है आपका, ये जलमंडल है, ये स्थल मंडल है, तो इसके जो मध्य का भाग है, ये वाला पार्ट है जो, ये आपका जैवमंडल है, यानी कि तीनों परतें यहाँ पे मिल रही हैं, तो ये आपका जैवमंडल है। ठीक है, आगे देखते हैं हम।
थर्मोफिलिक जीवाणु गहरे समुद्र में ज्वालामुखी रंध्रों के 300 डिग्री तापमान के बीच भी जीवित रह सकता है। यानी कि समुद्र की अगर आप सतह पर जाएँगे, यानी कि बॉटम में, तली में जाएँगे, तो वहाँ पर भी जीवन पाया जाता है। तो उनको टेम्परेचर कहाँ से मिलता है? तो ज्वालामुखी रंध्रों से जो तापमान निकलता है उससे पाया जाता है। भूगर्भ में पाए जाने वाले कोयले और खनिज तेल के भंडार वनस्पति और जीव अवशेष हैं। ठीक है दोस्तों, इसमें हमने देखा भी था जब हमने <clears throat> अगर हम आपसे कहें कि अवसादी चट्टानें या कह सकते हैं कोयले और खनिज तेल किसमें पाए जाते हैं, किस चट्टानों में, तो वो अवसादी चट्टानों में पाए जाते हैं। और वो किसके अवशेष होते हैं? तो जीवों और वनस्पतियों के ही अवशेष होते हैं। ठीक है, हमें इस पट्टी का महत्व समझकर इसे प्रदूषित होने से रोकना चाहिए, अतः ये हमारे लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। ठीक है, अब हम आगे देख लेते हैं जैवमंडल के घटक <clears throat> यानी कंपोनेंट्स ऑफ BIOSPHERE. जैवमंडल के मुख्यतः तीन घटक होते हैं। कौन-कौन से? अजैविक यानी अबायोटिक, जैविक यानी बायोटिक और ऊर्जा यानी कि एनर्जी कंपोनेंट्स। ठीक है दोस्तों, इसको हम एक एक करके देख लेते हैं। इस चित्र में भी आपको अबायोटिक और बायोटिक के बारे में दिखाया गया है। <clears throat> बायोटिक में आ जाते हैं आपके लिविंग बींग्स, यानी कि लिविंग बींग्स मतलब जिनमें जीवन पाया जाता है। ठीक है, एग्जाम्पल के लिए जैसे प्लांट्स, इनमें भी जी, जीवन है। एनिमल्स आपके जानवर हो गए, फंगी हो गए आपके यानी कवक, और बैक्टीरिया हो गए, इनमें भी आपके जीवन पाया जाता है। तो ये सब आपके बायोटिक होते हैं। अबायोटिक यानी कि नॉन लिविंग, जिनमें जीवन नहीं पाया जाता, जैसे जल, सनलाइट यानी धूप, सॉइल मिट्टी, एयर वायु, टेम्परेचर यानी तापमान, इनमें जीवन नहीं पाया जाता। लेकिन कहीं ना कहीं जीवन के विकास के लिए इन चीज़ों का अत्यधिक महत्व है। इन्हीं के द्वारा ये जीवन फल फूलता है या पनपता है। ठीक है, इसके बाद हम सबसे पहले देखते हैं अजैविक घटक। इन घटकों में वे सभी अजैविक घटक सम्मिलित होते हैं जो सभी जीवित जीवाणुओं के लिए आवश्यक होते हैं, जैसा हमने अभी ऊपर बताया आपको। इसमें कौन सा है? जैसे स्थलमंडल, भूपर्पटी का ठोस भाग, वायुमंडल भी शामिल है इसी में, साथ ही साथ जलमंडल भी इसी में शामिल होता है। खनिज पोषक तत्व, कुछ गैसें, जल जैविक जीवन के लिए अत्यंत या तीन मूलभूत आवश्यकताएँ हैं। ठीक है, इसके बाद मृदा तथा अवसाद खनिज पोषक तत्वों के मुख्य भंडार है। यानी अगर आपसे कोई पूछे कि खनिज तत्व सबसे अधिक कहाँ पाया जाता है या भंडार कौन से हैं, तो मृदा और अवसाद है। वायुमंडल जैविक जीवन के लिए आवश्यक गैसों का भंडार है, यानी कि गैसें कहाँ पाई जाती है, तो वायुमंडल में पाई जाती हैं। तथा महासागर तरल जल का प्रमुख भंडार है। ठीक है, तो खनिज पोषक तत्व आपके मृदा और अवसाद में मिलते हैं, गैसें आपकी वायुमंडल में है, जबकि जल आपका महासागरों में पाया जाता है। और यही तत्व किसी भी प्रकार के जीवन के लिए आवश्यक होते हैं। जहाँ ये तीनों भंडार आपस में मिलते हैं वह क्षेत्र जैविक जीवन के लिए सबसे अधिक उपजाऊ क्षेत्र हो जाता है, जब से जैसा हमने अभी ऊपर डायग्राम में भी देखा था।
आगे देखते हैं, मृदा की ऊपरी परत और महासागरों के उथले भाग जैविक जीवन के जीवन को जीवित रखने के लिए सबसे अधिक महत्वपूर्ण क्षेत्र होते हैं। <clears throat> ठीक है, आगे देखते हैं। अब इसके बाद देख लेते हैं हम जैविक घटक। पौधे, जीव जंतु, सूक्ष्म जीवाणु सहित मानव पर्यावरण के तीन जैविक घटक हैं, यानी कि मन मानव भी आपका जैविक घटक में शामिल होता है। ठीक है, इसमें पहला है आपका पौधे। जैविक घटकों में पौधे सबसे अधिक महत्वपूर्ण होते हैं। केवल ये ही प्राथमिक उत्पाद हैं, ठीक है, क्योंकि ये प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया द्वारा अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, इसलिए इन्हें स्वपोषी कहा जाता है। यानी कि जो पौधे होते हैं वो प्राथमिक उत्पादक होते हैं, और चूँकि पौधे प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया द्वारा यानी कि फोटोसिंथेसिस द्वारा अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, इसलिए इन्हें स्वपोषी कहा जाता है। आगे देखते हैं, ये स्वपोषी होने के साथ साथ जैविक पदार्थों एवं पोषक तत्वों पोषक तत्वों के चक्रण एवं पुनर्चक्रण में भी मदद करते हैं। ठीक है, कहने का मतलब है जो आपका किसी भी पारिस्थितिक तंत्र में जैव भूरसायन चक्र होता है, उसमें सबसे अधिक महत्वपूर्ण आपके पौधे ही इस चक्रण को पूरा करते हैं। अतः पौधे सभी जीवों के लिए भोजन और ऊर्जा के प्रमुख स्रोत हैं। ठीक है, ये आपको याद रखना है कि इंसान हो या मानव हो या कोई भी जीव हो, उनको भोजन अगर मिलता है तो वो कहाँ से मिलता है? पेड़ पौधों से मिलता है। साथ ही साथ ऊर्जा भी उनको इसी से मिलती है। इसके बाद है पशु। पौधों के बाद पशु मुख्य उपभोक्ता होता है। ये आपको याद रखना है कि जो पशु होते हैं वो उपभोक्ता होते हैं, क्योंकि पशु पौधों पर उन पौधों से अपना भोजन प्राप्त करते हैं, इसलिए उन्हें उपभोक्ता कहा जाता है। इसलिए पशुओं को विषम तंत्र कहा जाता है। ये आपको याद रखना है कि विषम तंत्र किसे कहते हैं, तो पशुओं को कहा जाता है। सामान्यतः पशुओं को के निम्नलिखित तीन कार्य होते हैं, यानी पशुओं के कौन-कौन से कार्य हैं। जैसे पौधों का कार्य क्या है? भोजन और ऊर्जा का चक्रण करना, ये पौधों का काम है। तो पशुओं का क्या काम है ये भी देख लेते हैं। पौधों द्वारा भोजन के रूप में उपलब्ध कराए गए जैविक पदार्थों का उपयोग करना, ठीक है। भोजन को ऊर्जा में बदलना, भोजन को ये ऊर्जा में बदलते हैं, ठीक है। जबकि पेड़ पौधे ऊर्जा को भोजन में बदलते हैं, लेकिन जो पशु होते हैं वो भोजन को ऊर्जा में बदलते हैं, ठीक है। ऊर्जा की वृद्धि और विकास में प्रयोग होता करते हैं इसका, यानी कि ऊर्जा का प्रयोग करके अपना वृद्धि और विकास करते हैं, ठीक है। इसके बाद है आपका सूक्ष्म जीव। इनकी संख्या असीमित है तथा इन्हें अपघटक के रूप में जाना जाता है। आपके जो पेड़ पौधे हैं वो उत्पादक होते हैं, पशु आपके उपभोक्ता होते हैं, और जो सूक्ष्म जीव है ये आपके अपघटक यानी कि डीकम्पोजर्स होते हैं।
आगे देख लेते हैं। इसके अंतर्गत विभिन्न प्रकार के सूक्ष्म जीवाणु, फफूंदी आदि आते हैं। ये जीवाणु मृत पौधों और पशुओं तथा अन्य जैविक पदार्थों को अपघटित कर, अपघटित करते हैं। ये आपको भी पता है कि इस पृथ्वी पर जिसका जीवन हुआ है या जिसका जन्म हुआ है उसकी मृत्यु निश्चित है। तो अगर पेड़ पौधों का भी जन्म हुआ है, पशुओं का भी जन्म हुआ है और जैविक पदार्थों का भी जन्म हुआ है तो ज़ाहिर सी बात है इनकी मृत्यु भी होगी और ये इन्हीं मृत पदार्थों को अपघटित करते हैं। कौन? यही आपके सूक्ष्म जीव। ठीक है, इसके बाद आगे देखते हैं। इस प्रक्रिया द्वारा वे अपना भोजन प्राप्त करते हैं, अपना भोजन प्राप्त करते हैं। अपघटन की, की इस प्रक्रिया द्वारा वे अपना भोजन प्राप्त करते हैं। ठीक है, इस प्रक्रिया के द्वारा वे जटिल जैविक पदार्थों को विच्छेदित तथा अलग-अलग कर देते हैं ताकि प्राथमिक उत्पादक अर्थात पौधे इनका दोबारा उपयोग कर सकें। ठीक है, कहने का मतलब यह है कि जो आपका जो जैविक जैविक पदार्थ है, जितने भी पौधे, पशु, पक्षी जितने भी हैं, इंसान भी हैं, ये जटिल रासायनिक संरचना होते हैं। तो जो अपघटक होते हैं ये क्या करते हैं, इन जैविक यानी कि जटिल रासायनिक संरचना को सरल रासायनिक संरचना में बदल देते हैं और उसे मिट्टी में मिला देते हैं और इन्हीं मिट्टी में मिले हुए पदार्थों का उपयोग आपके प्राथमिक उत्पादक करते हैं, अर्थात पेड़ पौधे करते हैं इनका दोबारा उपयोग। इसके बाद हम देख लेते हैं ऊर्जा घटक। ऊर्जा के बिना पृथ्वी पर जीवन संभव नहीं हो पाता। ऊर्जा प्रत्येक प्रकार के जैविक जीवन के उत्पादन तथा पुनरुत्पादन के लिए जरूरी है। यानी ऊर्जा किसके लिए जरूरी है? तो जीवन के उत्पादन और पुनरुत्पादन के लिए ये जरूरी है, क्योंकि आपको पता है किसी भी चीज़ को कार्य करने के लिए ऊर्जा की आवश्यकता होती है। ठीक है, सभी जीव मशीन की तरह कार्य करने के लिए ऊर्जा का प्रयोग करते हैं तथा ऊर्जा के एक प्रकार को दूसरे में बदल देते हैं। सूर्य ऊर्जा का प्रमुख स्रोत है। ये आपको याद रखना है कि अगर आपसे कोई पूछे ऊर्जा का प्रमुख स्रोत क्या है तो वो सूर्य है आपका। ठीक है, आगे देखते हैं। अब हम देख लेते हैं जैवमंडल का महत्व क्या है। जीवमंडल निम्नलिखित कारणों से महत्वपूर्ण है। पहला कारण, जैवमंडल सभी सजीवों को जीवन के लिए आवश्यक परिस्थितियाँ प्रदान करता है, जैसे उपयुक्त जलवायु, जल और वायु। ये आपको याद रखना है कि जो जैवमंडल है वो सभी प्रकार के जीवन के लिए परिस्थितियाँ प्रदान करता है, वे सारी दशाएँ उपलब्ध कराता है जिससे कहीं पर जीवन पनप सकता है, जैसे आपका जलवायु, जल और वायु। इसके बाद अगला है, मनुष्य और जानवरों को सांस लेने और पौधों को प्रकाश संश्लेषण के माध्यम से ऊर्जा उत्पन्न करने के लिए हवा आवश्यक होती है। यानी कि मनुष्य हो या जानवर हो, उनको सांस लेने के लिए हवा की आवश्यकता होती है, पौधों को प्रकाश संश्लेषण करने के लिए भी हवा की आवश्यकता होती है। तो हवा उपलब्ध कौन कराता है? तो आपका जैवमंडल ही कराता है। ठीक है, जल जीवन को बनाए रखने के लिए आवश्यक है, यानी जीवन को बनाए रखने के लिए जल आवश्यक है और जल कौन उपलब्ध कराता है आपका? जैवमंडल भी जैवमंडल ही कराता है। भूमि खनिज ईंधन प्रदान करती है, यानी कि भूमि खनिज प्रदान करती है, ईंधन प्रदान करती है और पौधों और पेड़, पेड़ों को के जीवित रहने में भी मदद करती है। यानी भूमि के काम क्या है? खनिज, ईंधन प्रदान करना, पेड़ पौधों को जीवित रहने के लिए मदद करना, ये सभी आपके भूमि के ही काम है और भूमि भी कहीं ना कहीं जैवमंडल का ही हिस्सा है। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों आज, आज का ये रहा लेक्चर जिसमें हमने BIOSPHERE यानी कि जैवमंडल की बात की, जैवमंडल का हमने अर्थ देखा, परिभाषा देखी इसकी, जैवमंडल के घटक देखे जिसमें हमने जैविक घटक, अजैविक घटक और ऊर्जा घटकों की बात की, साथ ही साथ हमने जैवमंडल के महत्व को भी देखा है। ठीक है दोस्तों, अगर इस वीडियो से संबंधित जो Pdf है मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, हिंदी और इंग्लिश में, तो वहाँ से आप डाउनलोड करके आराम से पढ़ सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें, साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन भी दबा दें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, हमेशा खुश रहिए, प्रसन्न रहिए, मुस्कुराते रहिए। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद। जय हिंद मित्रों।